नारायण नारायण, आज हम पढ़ रहे हैं भक्त त्रयी षष्ठ प्रवचन, श्री राम शरणम मम। लंका के रणांगन में मूर्छित श्री लक्ष्मण जी को देखकर जामवान जी ने यह सुझाव दिया कि लंका में सुषेण नामक वैद्य रहते हैं, किसी को भेजना चाहिए जो उन्हें जाकर ले आए। इस प्रसंग में जामवान जी के वाक्यों से ऐसा लगता है कि जैसे उन्होंने कुछ संकोच का अनुभव किया तथा यह संकोच बड़ा स्वाभाविक था, क्योंकि जैसे एक ही व्यक्ति से बार बार कोई काम लेने में संकोच का अनुभव होता है, उसी प्रकार श्री हनुमान जी के द्वारा किए गए अनगिनत कार्यों के पश्चात पुनः वैद्य लाने का कार्य सौंपने में श्री जाम्बवान जी को संकोच हो रहा है। यद्यपि उन्हें अच्छी तरह से पता है कि यह कार्य भी श्री हनुमान जी को ही पूर्ण करना है, लेकिन जाम्बवान जी सीधे हनुमान जी से यह नहीं कहते कि आप जाकर वैद्य को ले आइए, अपितु वे बड़ी चतुराई भरी भाषा का प्रयोग करते हुए कहते हैं कि लंका में सुषेण नामक वैद्य है, किसी को उन्हें लाने के लिए भेजा जाना चाहिए। उपर्युक्त प्रसंग में हनुमान जी की भूमिका बड़ी अनोखी है। सबसे पहले उन्होंने मूर्छित श्री लक्ष्मण जी को उठाकर भगवान राम की गोद में पहुंचा दिया। उसके पश्चात जब वैद्य को लंका से ले आने का भार उन पर आया, तब रोगी के निकट वैद्य को भी पहुंचा दिया। वैद्य को लाने के पश्चात जब औषधि लाने की समस्या आई, तब हनुमान जी उस सारे पर्वत को ही उखाड़ लेते हैं जिस पर वह दिव्य औषधि थी। इस तरह से हनुमान जी ने रोगी, वैद्य तथा औषधि तीनों को एकत्र किया और इस एकत्रीकरण के साथ साथ सबसे बड़ी विलक्षणता यह है कि समय की सीमा में रहते हुए श्री हनुमान जी ने यह समस्त कार्य किया। समय की सीमा का महत्व बहुत बड़ा है। इसका तात्पर्य यह है कि स्वस्थता के लिए सर्वप्रथम आवश्यकता है एक योग्य वैद्य की, क्योंकि वैद्य यदि योग्य न हो तो रोग का सही निदान नहीं होगा और सही निदान के अभाव में सही चिकित्सा नहीं हो सकती। इसीलिए योग्य वैद्य की आवश्यकता है। किंतु कई बार यह समस्या आती है कि वैद्य या डॉक्टर दवा तो लिख कर दे देता है, पर दवा नकली मिल जाती है। अगर औषधि नकली है तो योग्य से योग्य वैद्य भी रोगी को लाभ नहीं पहुंचा सकता है। इसीलिए योग्य वैद्य के साथ साथ उस औषधि की भी आवश्यकता है जो बिल्कुल ठीक हो। लेकिन औषधि के साथ साथ वैद्य कितना भी अच्छा क्यों ना हो, दवा यदि समय पर रोगी को न मिले तो वह औषधि रोगी को स्वस्थ नहीं बना सकती। इसका अभिप्राय है कि वैद्य, औषधि तथा काल इन तीनों के समन्वय से ही रोगी को स्वस्थता प्राप्त होती है। और आप देखेंगे कि योग्य वैद्य सही औषधि को और उचित समय में ले आकर श्री लक्ष्मण जी को स्वस्थ बनाने की जो भूमिका है, उसे संपन्न करने वाले अकेले हनुमान जी ही हैं। हनुमान जी के इसी कार्य से आप उनके चरित्र की विलक्षणता का अनुभव कर सकते हैं। परंतु हनुमान जी जिस क्रम से इन कार्यों को पूरा करते हैं, आइए उस पर भी थोड़ा विचार करें।
जाम्बवान जी ने जो ही सुषेण वैद्य को लाने को कहा, त्यों ही हनुमान जी वैद्य को लाने के लिए लंका की ओर चले। लेकिन यहाँ पर हनुमान जी के कार्य का बड़ा अनोखा वर्णन करते हुए गोस्वामी जी कहते हैं, धरि लघु रूप गयऊ हनुमंता, आन्यऊ भवन समेत तुरंता। श्री हनुमान जी अत्यंत नन्हा सा रूप बनाकर लंका में बैठ गए और वहाँ जाकर वैद्य जी को ले आए, पर अनोखे ढंग से ले आए। आने भवन समेत तुरंता। वैद्यराज उस समय गहरी नींद में सो रहे थे। उन्हें हनुमान जी जगाकर भी चलने के लिए कह सकते थे, परंतु उन्होंने जगाकर चलने के लिए नहीं कहा। अपितु जिस भवन में वे सो रहे थे, उस भवन को ही लेकर वे भगवान राम के पास पहुँच गए। अब आप हनुमान जी की कार्य प्रणाली पर तथा जो सूत्र कल कथा के अंत में चल रहा था, उस पर थोड़ा गंभीरता से विचार कीजिए। मूर्तिमान वैराग्य श्री लक्ष्मण जी मूर्छित हैं और उन्हें मूर्छित करने वाला मेघनाथ साक्षात काम है। काम के आक्रमण से वैराग्य मूर्छित दिखाई दे रहा है। वैराग्य की मूर्छा दूर करने का कार्य संपन्न करने की भूमिका हनुमान जी की ही है, क्योंकि हनुमान जी को भी वैराग्य के रूप में ही प्रस्तुत किया गया है। हनुमान जी के लिए विनय पत्रिका में गोस्वामी जी वैराग्य के साथ साथ एक शब्द और भी जोड़ देते हैं, प्रबल वैराग्य। यदि हम हनुमान जी तथा लक्ष्मण जी के वैराग्य की तुलना करें तो हमें यह स्पष्ट दिखाई देगा कि जहाँ तक वैराग्य की पूर्णता का प्रश्न है, वहाँ पर तो लक्ष्मण जी और हनुमान जी में रंच मात्र कोई अंतर नहीं है। ऐसी बात नहीं है कि हनुमान जी की अपेक्षा लक्ष्मण जी के वैराग्य में किसी प्रकार की न्यूनता है, लेकिन दोनों के वैराग्य में मुख्य अंतर यह है कि हनुमान जी के सामने व्यवहारिक मर्यादा का वह प्रश्न नहीं है जो लक्ष्मण जी के सामने है। जैसे विरागी का अर्थ है कि जिसका किसी वस्तु अथवा व्यक्ति में राग न हो। दो प्रकार के विरागी होते हैं। कुछ विरागी तो ऐसे होते हैं जो संन्यासी हैं, गृह त्यागी हैं तथा पूरी तरह से बाह्य बंधनों से मुक्त हो चुके हैं एवं जिनके अंतःकरण में किसी वस्तु के प्रति राग नहीं है। दूसरे प्रकार के विरागी वे हैं जो रहते तो घर में हैं, परंतु घर में रहते हुए भी जिनके अंतःकरण में किसी प्रकार का राग नहीं है। इनमें से एक वैराग्य को निवृत्ति वैराग्य कहते हैं तथा दूसरे वैराग्य को प्रवृत्ति वैराग्य कहते हैं। हनुमान जी के जीवन में बाह्य त्याग भी है, क्योंकि वे बाल ब्रह्मचारी हैं, उन्होंने विवाह नहीं किया है, अतः वे निवृत्ति वैराग्य के घनीभूत रूप हैं। और दूसरी ओर श्री लक्ष्मण जी का विवाह हुआ है, उर्मिला जी का पाणिग्रहण उन्होंने किया है। यद्यपि लक्ष्मण जी के अंतर्मन में रंच मात्र भी किसी के प्रति राग नहीं है, पर इतना होते हुए भी इसे यूँ कह लीजिए कि जिस व्यक्ति ने निवृत्ति का जीवन स्वीकार किया है, उसके जीवन में कोई कर्तव्य बाधक नहीं है।
क्योंकि वह कर्तव्य से सर्वथा मुक्त है। परंतु जब कोई प्रवृत्ति के जीवन यानी गृहस्थ जीवन को स्वीकार करेगा तो संबंध का निर्वाह करने के लिए उसे व्यवहार में तो कुछ ऐसे कार्य करने ही पड़ेंगे जिनसे यह दिखाई दे कि उसमें राग है, भले ही उसके अंतर्मन अंतर्मन में किसी प्रकार का राग न हो। क्योंकि अगर कोई घर में अपने को हर समय विरागी दिखाने की चेष्टा करेगा तो अब तो लोगों के लिए समस्या बन जाएगा तथा गृहस्थ जीवन में लोगों को एक क्षण के लिए भी संतुष्ट नहीं कर पाएगा। हमारी संस्कृति में दोनों प्रकार के वैराग्य वालों का वर्णन आता है। एक और तो महात्मा लोग हैं, मुनि लोग हैं, संन्यासी हैं तथा दूसरी ओर गृहस्थ जीवन में रहते हुए भी पूर्ण वैराग्य युक्त महापुरुषों की भी कमी नहीं है। मेघनाथ के द्वारा श्री लक्ष्मण जी को मूर्छा स्वीकार करनी पड़ी। इसका कारण यह है कि उन्होंने प्रवृत्ति का स्वरूप स्वीकार किया है, क्योंकि जो प्रवृत्ति में रह रहा है, चाहे वह काम को जीवन में पूरी तरह स्वीकार न करे, पर एक क्षण के लिए तो उसे काम को स्थान देना ही होगा। लेकिन दूसरी ओर हनुमान जी के सामने इस प्रकार की कोई समस्या नहीं है, क्योंकि हनुमान जी न तो वैवाहित हैं और न उनका कोई आंतरिक राग है। हनुमान जी और लक्ष्मण जी में बस केवल यही अंतर है। और इस संदर्भ में यदि विचार करें तो लक्ष्मण जी का मूर्छित हो जाना स्वाभाविक है तथा हनुमान जी का न मूर्छित होना भी व्यवहार की मर्यादा की दृष्टि से ठीक है। यद्यपि रामचरितमानस में आगे चलकर इस क्रम को थोड़ा उलटकर रखा गया है, क्योंकि मेघनाथ को जब कभी हनुमान जी लड़ने के लिए ललकारते थे तो वह उनसे लड़ना पसंद नहीं करता था। यद्यपि उसे न तो भगवान राम से लड़ने में कोई हिचकिचाहट है, न ही लक्ष्मण जी से लड़ने में, और न ही बंदरों से लड़ने में उसे कोई घबराहट होती है। लेकिन इतना होते हुए भी जब कभी हनुमान जी मेघनाथ से कहते हैं कि आओ अब जरा हमारा तुम्हारा युद्ध हो जाए, तब लड़ना तो दूर रहा, वह हनुमान जी के पास भी नहीं आता है। बार बार पचार हनुमाना, निकट न आव मरम सो जाना। इसका एक तात्पर्य यह है कि मेघनाथ है काम, और काम सोचता है कि श्री राम से लड़ने में कोई हानि ही नहीं है, लक्ष्मण जी से लड़ने में भी कोई भय नहीं है, और न ही बंदरों से लड़ने में कोई डर है, क्योंकि ये सब के सब गृहस्थ ही तो हैं, और अगर गृहस्थ हैं तो मैं इनसे क्यों डरूं। पर इन सारे बंदरों में एकमात्र हनुमान जी ही ऐसे हैं जो बाल ब्रह्मचारी हैं, और उसे लगता है कि ब्रह्मचारी से लड़ना बिल्कुल व्यर्थ है। मेघनाथ ने हनुमान जी का मर्म अच्छी तरह से जान लिया है। मर्म कैसे जान लिया है, आपने इस पर विचार किया क्या?
मेघनाथ सोचने लगा कि यह बंदर इतना शक्तिशाली है कि इसने अकेले मेरे बाग को उजाड़ दिया, लाखों राक्षसों का वध कर दिया और वृक्ष के प्रहार से मेरे रथ को नष्ट कर दिया। उसके पश्चात मुझे भी मूर्छित कर दिया। इस प्रकार मैं इसके सामने हार गया, परंतु जब मैंने ब्रह्म बाण चलाकर इसे मूर्छित कर दिया, तब इसने परती हूँ बार कटकु संघारा, मूर्छित होकर गिरते समय भी यह मेरी सेना के ऊपर ही गिरा, जिससे कि मेरी सारी सेना इसके शरीर के नीचे दबकर मर गई। मेघनाथ सोचने लगा कि जो जीतने में भी मारे और हारने में भी मारे, उससे लड़ने से क्या लाभ? इसीलिए इससे युद्ध करना ठीक नहीं। साथ ही साथ उसने एक विचित्र सा अनुभव और भी कर लिया था। वर्णन आता है कि जब मेघनाथ हनुमान जी से लड़ने के लिए चलने लगा तो रावण ने कहा कि पुत्र, मैं जानता हूँ कि तुम उस बंदर को मार सकते हो, लेकिन इतना होते हुए भी मैं तुमसे यही कहूँगा कि मार सी जनि सुत बाँध सीताही, उस बंदर को केवल तुम बाँध कर ले आओ, उसे मारना मत। किंतु जब उसने श्री हनुमान जी को बाँध लिया तो कितने घाटे का सौदा रहा। मेघनाथ ने सोचा कि जब यह खुला हुआ था तब तो इसने केवल बाग ही उजाड़ा, परंतु जब मैं इसे बाँध कर ले आया तो इसने पूरे नगर को ही जलाकर खाक कर दिया। तो जो स्वच्छंद रहकर भी विनाश करे और बंध कर भी विनाश करे, जो जीत कर भी जीते और हार कर भी जीते, उससे लड़कर मैं क्या करूँगा। इसीलिए वह हनुमान जी की चुनौती को स्वीकार नहीं करता, कभी पसंद नहीं करता है। लेकिन आगे चलकर भगवान राम ने थोड़ा क्रम उलट दिया, क्योंकि प्रभु यदि चाहते तो हनुमान जी से कह देते कि तुम जाकर मेघनाथ को मार दो, और मेघनाथ को मारना हनुमान जी के लिए सरल है। परंतु भगवान श्री राघवेंद्र ने यह कार्य हनुमान जी को न सौंपकर श्री लक्ष्मण जी को सौंपा। प्रभु ने उन्हें आदेश देते हुए कह दिया कि तुम लक्ष्मण मारे हो रन ओही, लक्ष्मण तुम उसे आज अवश्य मारना। इसमें भगवान राम के दो उद्देश्य थे। एक तो प्रभु यह सोचते हैं कि लक्ष्मण जी एक बार इसके द्वारा मूर्छित हो गए हैं, तो फिर किसी के मन में यह भ्रम न हो जाए कि भगवान राम ने यह जो दावा किया था कि जग महु सखा निसाचर जेते, लक्ष्मणु हनई निमिष महु तेते। इस संसार में जितने राक्षस हैं, लक्ष्मण उन सब का एक निमेष मात्र में संहार कर सकता है। परंतु वे ही लक्ष्मण जी लंका के रणांगन में जब मेघनाथ से मूर्छित हो गए, तब कुछ लोगों के मन में यह संदेह आ सकता था कि दावा तो इतना बड़ा किया था, किंतु ये तो एक राक्षस के समक्ष मूर्छित हो गए। इसीलिए भगवान राम ने संशयालु व्यक्तियों के मन के संशय का समाधान देते हुए मानो बताया कि मेघनाथ के समक्ष लक्ष्मण जी की यह क्षणिक पराजय है, वस्तुतः अंतिम विजय तो लक्ष्मण जी की ही होगी। साथ साथ भगवान राम ने एक दूसरा तत्व भी प्रकट किया। प्रभु ने मानो यह दिखाया कि मेघनाथ को अगर हनुमान जी जीत लें तो कोई चमत्कार नहीं है। वस्तुतः चमत्कार तो तब है जब लक्ष्मण जी उसे परास्त करें।
इसका सीधा सा अभिप्राय कि ब्रह्मचारी यदि काम पर विजय प्राप्त कर ले तो कोई चमत्कार नहीं है। सच्ची श्रेष्ठता तो तब है जब गृहस्थ काम पर विजय प्राप्त कर ले। उसी मर्यादा की रक्षा करने के लिए भगवान राम ने अंत में मेघनाथ का वध लक्ष्मण जी से कराया। यद्यपि इस युद्ध में अंतिम विजय तो लक्ष्मण जी की ही हुई, लेकिन कुछ समय के लिए ऐसा लगता है कि जैसे प्रवृत्ति वैराग्य काम के द्वारा मूर्छित हो गया है, और जब प्रवृत्ति वैराग्य मूर्छित हुआ तो उसकी मूर्छा दूर करने की भूमिका निवृत्ति वैराग्य को के रूप में जो हनुमान जी महाराज हैं उन्हें सौंपी गई। कल कथा के अंत में आपके सामने यह चर्चा चल रही थी कि वैद्य का काम है रोगी की कमी देखना। उसका संकेत सूत्र देते हुए यह बताया गया था कि जब कहीं गुण दिखाई देगा तब राग तो बढ़ेगा, किंतु विराग नहीं बढ़ेगा, क्योंकि जहाँ पर व्यक्ति को गुण दिखाई देगा वहाँ राग अवश्य होगा। आपने ध्यान दिया होगा कि रामायण में एक ऐसे पात्र थे जिनमें गुण तो बहुत से थे पर विराग नहीं था, और वे पात्र थे महाराज मनु। मनु जी बड़े धर्मात्मा हैं, स्मृति के निर्माता निर्माता हैं, शास्त्रों के निर्माता हैं तथा संसार की मर्यादा का निर्माण करने वाले हैं, और मनु का गौरव हमारे इतिहास में अद्वितीय है। उन मनु ने अपने राज्य को सर्वदा धर्म के अनुकूल चलाया तथा धर्मशास्त्र की जितनी विधि व्यवस्था है उन सब का मनु ने अपने जीवन में पालन किया। तेहि मनु राज कीन बहुकाला, प्रभु आयसु सब विधि प्रतिपाला। उस प्रकार मनु के जीवन में सब कुछ तो था पर एक वस्तु नहीं थी। उसका वर्णन करते हुए गोस्वामी जी कहते हैं कि मनु ने स्वयं स्वीकार किया कि मेरे जीवन में वैराग्य नहीं है। होई न विषय विराग भवन बसत भा चौथपन, हृदय बहुत दुख लाग जन्म गयौ हरि भक्ति बिनु। किंतु मनु के जीवन में वैराग्य नहीं आया। इसका रहस्य क्या है? यही मनु जब दशरथ बने तब भी प्रारंभ में वैराग्य नहीं है, पर अंत में उनमें वैराग्य आ गया। इसका रहस्य क्या है? आइए इस पर भी थोड़ा ध्यान दें। जब हमें किसी वस्तु में दोष अथवा दुख दिखाई देता है तो हमारा मन उससे हटता है, उससे हमारा राग हटता है। और मनु की समस्या यह है कि उनकी प्रजा बड़ी धर्मात्मा है, पत्नी भी पतिव्रता है, पुत्र भी बड़े आज्ञाकारी हैं। इसका परिणाम यह है कि मनु जिधर देखते हैं उधर प्रत्येक व्यक्ति में गुण ही गुण दिखाई देते हैं तथा गुण दिखाई देने का परिणाम यह होता है कि उनके मन में प्रत्येक व्यक्ति के प्रति राग बढ़ता ही जाता है। भाई, यह बात आप अवश्य ध्यान में रखिएगा कि दूसरों से सुख पाने के लिए तो यह आवश्यक है कि उससे हम राग करें तथा उनमें हमें गुण दिखाई दें, लेकिन हमें अगर अंततोगत्वा उससे भी बड़ी वस्तु अर्थात ईश्वर को पाना है तो अन्य वस्तुओं से जब विराग होगा तभी ईश्वर के प्रति हमारा राग होगा, क्योंकि हमारा राग अगर चारों ओर बटा रहेगा, तब तो ईश्वर में राग हो ही नहीं सकता। किंतु मनु के सामने सबसे बड़ी समस्या यह थी कि उनका राग आज्ञाकारी पुत्र, पतिव्रता पत्नी एवं धर्मात्मा प्रजा में बटा हुआ था और वैराग्य के अभाव में ही वे वन में गए। इसीलिए संकेत मिलता है कि जब वे मन में जाने लगे तो उनकी पत्नी शतरूपा जी ने कहा कि मैं आपके साथ चलूँगी तो मनु ने बड़ी सरलता से स्वीकार कर लिया। उन्होंने सोचा कि जब मेरे अंतःकरण में वैराग्य पूरी तरह नहीं है तो फिर मैं पत्नी को लेकर ही जाऊँगा। वस्तुतः मनु बड़े चतुर निकले। उन्होंने विचार किया कि भाई, वैराग्य के द्वारा तो ज्ञान पाया जाता है और हमारे जीवन में वैराग्य है नहीं, परंतु कोई चिंता की बात नहीं। इसीलिए मनु से जिस समय भगवान राम ने पूछा कि आप क्या मुक्त, क्या आप मुक्ति पाना चाहते हैं तो मनु जी ने उलट कर पूछा कि महाराज, बिना वैराग्य के भी क्या मुक्ति प्राप्त हो सकती है? क्योंकि राग तो बंधन है। मनु ने कहा कि प्रभु, आप तो अंतर्यामी हैं, आपको तो यह अच्छी तरह से पता है कि मुझमें राग है, वैराग्य नहीं है। भगवान ने पूछा कि जब तुम में वैराग्य नहीं है, राग है तो फिर तुम पाना क्या चाहते हो? तो उन्होंने कहा कि प्रभु, राग यदि बंधन है तो मैं चाहता हूँ कि अपने राग के बंधन में आपको भी बाँध लूँ। इसीलिए हम मुक्ति का वरदान नहीं मांगते। हम तो कहते हैं कि आप भी हमारे बेटे बनकर बंध जाइए। प्रभु, मैं तो राग का सदुपयोग इसी में मानूँगा कि आप ही मेरे पुत्र बन जाइए। मुझे पुत्र प्रिय है, इसीलिए चाहूँ तुम ही समान सुत प्रभु सन कवन दुराऊ। मनु का अभिप्राय था कि राग यदि बंधन है और बंधन में अगर जीव बंधा हुआ है तो फिर ईश्वर को भी तो राग के बंधन में बांधने की चेष्टा करनी चाहिए। यह विचार कर उन्होंने भगवान को बांधने के लिए बाध्य किया। मनु का यही क्रम दशरथ के रूप में भी चलता रहा। महाराज श्री दशरथ जी के अंतःकरण में अत्यंत राग है। इसीलिए श्री राम के राज तिलक पे एक दिन पहले भी पत्नी के सौंदर्य से आकृष्ट होकर वे कैकई के महल में गए। वहाँ जाकर उन्होंने कैकई की सुंदरता की प्रशंसा करते हुए कहा, बार बार कह राउ सुमुखी, सुलोचनी पिक बचनी, कारण मोहि सुनाऊ गजगामिनी निज कोप कर। महाराज दशरथ ने कैकई के स्वभाव और शील की प्रशंसा की, लेकिन इतना होते हुए भी अंत में उनके जीवन में वैराग्य हो गया और वे कैकई जी के कोप भवन से निकलकर कौशल्या जी के भवन में चले गए। इस प्रसंग में आपको इतना संकेत कर दूँ कि कैकई जी क्रिया हैं और कौशल्या जी ज्ञान है। यद्यपि महाराज श्री दशरथ प्रारंभ में तो कौशल्या जी के महल में न जाकर कैकई जी क्रिया के भवन में ही जाते हैं, परंतु अंत में क्रिया को छोड़कर ज्ञान के पास चले जाते हैं। इसका तात्पर्य है कि रोगी व्यक्ति क्रिया से अधिक प्रेम करता है, ज्ञान से वह उतना प्रेम नहीं कर पाता क्योंकि ज्ञान का मुख्य संबंध वैराग्य से है।
इसीलिए महाराज श्री दशरथ कौशल्या जी के भवन में नहीं, कैकई जी के भवन में चले जाते हैं, क्योंकि उनके प्रति अधिक आसक्ति है। लेकिन अंत में महाराज श्री दशरथ कैकई का परित्याग करके कौशल्या जी के भवन में चले जाते हैं और साथ साथ कैकई जी से कह देते हैं कि अब तुम मुझे अपना मुंह मत दिखाना। तब यह वैराग्य हुआ कैसे? इसकी पद्धति पर हम लोग विचार करें। कैकई जी जब तक सुमुखी दिखाई देती रही, सुलोचनी, पिकबचनी एवं गजगामिनी दिखाई देती रही, तब तक वैराग्य नहीं हुआ। जब तक गुण दिखाई दिया तब तक तो राग ही बढ़ा, परंतु जब कैकई ने दुर्व्यवहार किया, कठोर व्यवहार किया, तब उनके अंतःकरण में लगा कि अरे, जिसके प्रति मैंने इतना राग किया, उसने मेरे साथ कितना निष्ठुर व्यवहार किया। महाराज श्री दशरथ ने कैकई से कह दिया कि अगर तुम राम को वन भेजोगी तो मेरी मृत्यु अवश्यंभावी है, क्योंकि राम का वियोग हो जाने पर मैं जीवित नहीं रह सकता। महाराज श्री दशरथ को विश्वास था कि कैकई जी पतिव्रता पत्नी हैं। जब वे यह सुनेंगी कि राम के वियोग में मेरे प्राण चले जाएंगे तो वे तुरंत अपने हठ का परित्याग करके कहेंगी कि महाराज आप जीवित रहिए, क्योंकि आपके जीवित रहने से तो मेरा सौभाग्य अखंड रहेगा। और सचमुच कोई भी पत्नी पति के प्रति यही तो कामना कर सकती है। लेकिन कैकई जी इतनी निष्ठुर हो गई कि उन्होंने महाराज श्री दशरथ से कह दिया कि महाराज, मृत्यु तो दो में से एक की होगी, चाहे आपकी हो चाहे मेरी, क्योंकि आप कह रहे हैं कि राम भी वन जाएंगे तो आपकी मृत्यु होगी, और मैं कहती हूँ कि कल सवेरा होते ही यदि राम वन नहीं चले गए तो मेरे प्राण चले जाएंगे। होत प्रात मुनिवेश धरी, जोन राम बन जाहि, मोर मरनु राउर अजस, नृप समुझऊ मन माही। एक न एक की मृत्यु अवश्यंभावी है। महाराज श्री दशरथ ने कैकई जी की ओर देखकर मानना जाना मानो जानना चाहा कि आप किसकी मृत्यु चाहती हैं। यद्यपि उस समय कैकई जी ने सीधे तो नहीं कहा, परंतु उन्होंने अत्यंत कठोर बात कह दी। वे कहती हैं, महाराज, मेरी मृत्यु और आपकी मृत्यु में यह अंतर अवश्य है कि मेरी मृत्यु के साथ साथ मोर मरनु राउर अजस, मैं यदि मर जाऊंगी तो आपको कलंक लगेगा तथा आपकी कीर्ति नष्ट हो जाएगी। पर यदि आप मर जाएंगे तो आपको यश तो मिलेगा, पर मरने के बाद भी आपकी कीर्ति अमर हो जाएगी और आप पूज्य बन जाएंगे। इसीलिए मरना आपका ही ठीक है, मेरा मरना ठीक नहीं। कितनी चतुराई पूर्ण भाषा में कितनी कठोर बात कह दी गई कि मेरी मृत्यु के बाद आपको कलंक लगेगा तो कितनी हानि होगी।
दूसरे को कीर्ति के लिए मरने की प्रेरणा देना, यह बात तो बड़ी अच्छी सी प्रतीत होती है। व्यक्ति में कीर्ति के लिए अपने को मिटा देने की प्रेरणा हो, यह तो अच्छी बात है, लेकिन कैकई की यह निष्ठुरता ही दशरथ जी के जीवन का सौभाग्यमय पक्ष था, क्योंकि कैकई में जब तक उन्हें ये चारों गुण दिखाई देते रहे, तब तक उन्हें वैराग्य नहीं हुआ। लेकिन जब उन्हें उनमें दोष और दुख दिखाई पड़ा तो उनकी आँखें बदल गई तथा वैराग्य हो गया। और वैराग्य होने के पश्चात तुरंत क्रिया का परित्याग करके वे ज्ञान कौशल्या के भवन में चले गए। पहले वे कैकई जी से कह बैठे थे, बार बार कह राव सुमुखी, हे सुंदर मुख वाली। लेकिन बाद में जब कैकई ने राम के लिए वनवास का वरदान मांगा, तब तुलसीदास जी से पूछा गया कि अब दशरथ जी को सुमुखी कैकई कैसी लग रही है? तो तुलसीदास जी ने कहा, राम राम, अब भला इन्हें सुमुखी कहने का मन होता है। बस अब तो लाग ही कुमुख वचन शुभ कैसे, अब यह सुमुखी नहीं अपितु कुमुखी हैं। गोस्वामी जी का तात्पर्य है कि जिस मुख के द्वारा ईश्वर को देश निकाला दे दिया गया हो, वह तो कुमुखी होगा। महाराज दशरथ कैकई के नेत्रों की प्रशंसा करते हुए कहते हैं कि आप बड़े सुंदर नेत्रों वाली हैं, परंतु अब तो उनकी आँखें भूखी बाघिन की आँखों के समान दिखाई दे रही हैं। उतरु न देई दुसहरिस रूखी, मृगन चितव जनु बाघिनी भूखी। और जो कैकई पहले पिक बचनी कोयल के समान मीठी बोली वाली दिखाई देती थी, अब उनका एक एक शब्द ऐसा लग रहा है कि जैसे बाज पक्षी पर टूट रहा हो। भूप मनोरथ सुभग बनु, सुख सुही सुबिहंग समाज, भिल्लिनी जिमि छाड़न चहती, बचन भयंकरु बाज। पहले कैकई जी हाथी के समान चाल वाली दिखाई देती थी, परंतु अब गोस्वामी जी ने कहा, हाँ, दशरथ जी को अब भी वे दिखाई तो हाथी ही देती हैं, पर अब चाल में हाथी नहीं दिखाई दे रही हैं। बल्कि दशरथ जी ने तो कह दिया कि कैकई, मैं तो तुम्हारी चाल के लिए कहता था कि तुम गजगामिनी हो, किंतु केवल चाल में ही नहीं, तुम तो व्यवहार में भी पूरी गज निकली, क्योंकि जैसे हाथी का स्वभाव है वृक्ष को उखाड़ कर फेंक देना, इसी तरह तुमने मेरे मनोरथ के वृक्ष को उखाड़ कर नष्ट कर दिया। मोर मनोरथ सुर तरु फूला, फरत करनी जिमि हतेउ समूला। इस प्रकार पहले कैकई में जो चारों गुण दिखाई दे रहे थे, अब वे दोष के रूप में परिवर्तित हो गए। तब महाराज श्री दशरथ ने कैकई का परित्याग कर दिया। उनके अंतःकरण में वैराग्य उत्पन्न हो गया। इसीलिए वर्णन आता है कि महाराज श्री दशरथ को अंत में दृढ़ ज्ञान की प्राप्ति होती है।
रघुपति प्रथम प्रेम अनुमाना, चितई पितहि दीन हो दृढ़ ज्ञाना। इसका सीधा तात्पर्य है कि वैराग्य की उत्पत्ति गुण से नहीं, दोष से होती है। और लंका का वैद्य बुलाने का अभिप्राय है कि वैद्य ऐसा होना चाहिए जो दोषों को देखे। और अगर हमें अपने दोषों को देखना है तो मित्रों की आँखों से नहीं अपने को देखें, अपने शत्रु की आँखों से देखें। आगे चलकर वर्णन आता है कि हनुमान जी जब लंका से लौट कर आए, तब भगवान राम ने हनुमान जी की प्रशंसा की। हनुमान जी ने प्रभु का मुख देखा और चरणों में गिर पड़े। सुनी प्रभु वचन बिलो की मुख गात हर्ष हनुमंत, चरण परे प्रेमाकुल त्राही त्राही भगवंत। और केवल गिर ही नहीं पड़े, अपितु ज़ोर ज़ोर से पुकारने लगे, त्राही त्राही भगवंत, महाराज रक्षा कीजिए रक्षा कीजिए। भगवान ने हनुमान जी से कहा, लंका में राक्षसों से लड़ते हुए तुमने कभी रक्षा के लिए नहीं पुकारा, और यहाँ पर जहाँ तुम्हारे मित्र ही मित्र हैं, वहाँ तुम कह रहे हो रक्षा कीजिए। हनुमान जी ने कहा, महाराज, शत्रुओं की अपेक्षा मित्रों से रक्षा की अधिक आवश्यकता है, क्योंकि शत्रु तो निंदा ही करेगा और शत्रु के द्वारा की गई आलोचना को यदि हम सही अर्थ में लें, तब तो बहुत अच्छा है। इसे हम यूँ कह सकते हैं कि जब हम और आप अस्वस्थ होते हैं, तब डॉक्टर रक्त लेता है और उस रक्त को अगर हम और आप अपनी आँख से देखें तो उसमें कुछ नहीं दिखाई देती। किंतु वह रक्त किसी ऐसे व्यक्ति के पास भेजा जाता है जिसकी आँखें उस रक्त में दोष, रोग के कीटाणु ढूंढ सकें। आपने सुना होगा कि जब रक्त में रोग का कोई कीटाणु मिल जाता है तो उससे खोजने वाला प्रसन्न होता है। चिकित्सक यह कहा करते हैं कि किसी प्रकार का कीटाणु मिल जाना अच्छा है, यदि कुछ न मिले तो यह अच्छा नहीं है। और रक्त में कीटाणु ढूंढ लेने का तात्पर्य है कि व्यक्ति के पास ऐसा यंत्र होता है जो छोटे से छोटे कीटाणु को भी कई गुना बड़ा करके देखता है। भाई, जो कार्य ये लोग आजकल करते हैं वह तो शत्रु पहले से ही करते आए हैं, क्योंकि शत्रु सामने वाले व्यक्ति के दोषों को जब देखेगा तो कई गुना बढ़ा कर देखेगा। और यदि व्यक्ति सावधान होगा तो समझ लेगा कि यह तो रोग को बड़ी गहरी दृष्टि से पकड़ने वाला व्यक्ति है। अगर इसने हमारे रोग का हमें ज्ञान करा दिया तो इससे बढ़िया बात क्या होगी। लेकिन रोग की सही दवा तभी मिलेगी जब रोग का ठीक ठीक ज्ञान हो जाए। एक प्रसिद्ध संत पलटू दास हुए हैं। एक व्यक्ति उनकी बड़ी निंदा किया करता था। एक दिन जब उसकी मृत्यु हो गई तो पलटू दास जी के चेले यह सोचकर बड़े प्रसन्न हुए कि चलो अच्छा हुआ कि यह मर गया। उन लोगों ने प्रसन्न मन से जाकर पलटू दास को सूचना दी।
कि महाराज, आज वह दुष्ट मर गया, किंतु उसकी मृत्यु का समाचार सुनकर पलटू दास जी की आँखों से तो आँसू बहने लगे। शिष्यों ने पूछा, महाराज, यह समाचार सुनकर रो क्यों रहे हैं? तो उन्होंने यही कहा, सुना कि निंदक मरी गया, पलटू दिया है रोए, निंदक जीवय जुगन जुग, काम हमारो होए। शिष्यों ने जानना चाहा कि आपका क्या काम होता है। तो उन संत ने कहा, काम हमारो होए बिना कौड़ी को चाकर, कमर बाँध कई फिरई करई, तिहु लोक उजागर। यदि हम किसी नौकर को रखेंगे तो वह वेतन लेगा, परंतु यह निंदक तो ऐसा चाकर है जो कोई वेतन भी नहीं लेता है और चारों ओर मेरा प्रचार करता रहता है। उसे हमारी खबर पलक भर नहीं बिसारी, लगा रहे दिन रैन प्रेम से देता गारी। वह तो अपना मन सर्वदा हमारे ध्यान में ही लगाए रहता है। शिष्यों ने पूछा, महाराज, इससे आपका क्या लाभ है? उन्होंने कहा, भाई, सबसे बड़ा लाभ यही है, भक्त कहई दृढ़ करई, जगत को भ्रम छुड़ावई, निंदक गुरु हमार, राम सो उहे मिलावई। अरे भाई, वह तो संसार का भ्रम छुड़ा देता है, क्योंकि संसार वाले मेरी वास्तविकता को नहीं जानते हैं। निंदक मेरे वास्तविक स्वरूप अर्थात दोषों को समाज के सामने प्रकट कर देता है, और यदि संसार वाले मेरी वास्तविकता को जान लेंगे तो फिर दूर ही रहेंगे। यह और भी अच्छा है। इसीलिए सुना कि निंदक मरी गया, पलटू दिया है रोए, निंदक जीवए जुगन जुग, काम हमारो होए। हनुमान जी का अभिप्राय था कि प्रभु, यहाँ पर जाम्बवान जी, नल तथा अंगद आदि सभी लोग मेरी प्रशंसा तो कर ही रहे थे, परंतु महाराज, अब तो आपके मुँह से भी वही शब्द निकलने लगा। इसीलिए मुझे यह सोचकर बड़ा डर लग रहा है कि जब इतने लोग प्रशंसा करें तो व्यक्ति को अपने विषय में सचमुच भ्रांति हो सकती है। जब प्रभु ने कहा, हनुमान, कोई व्यक्ति अपनी इच्छा से तो गिरता नहीं है, परंतु तुम अपनी इच्छा से गिर पड़े, इसका क्या कारण है? हनुमान जी ने कहा, महाराज, मैं समझ गया कि गिरना अवश्यम भावी है, क्योंकि व्यक्ति से यदि कोई बढ़िया काम हो जाए तो मित्र लोग प्रशंसा करते हैं। प्रशंसा सुनकर व्यक्ति को अभिमान होता है। अभिमान होने के पश्चात वह ऊपर से नीचे गिरता है। तो प्रभु, लंका जल ही गई है और प्रशंसा आप कर ही रहे हैं, अब तो केवल गिरना ही बाकी है। इसीलिए मैंने भी सोच लिया है कि अगर गिरना ही है तो ऐसी बढ़िया जगह पर गिरें कि गिरकर भी चोट ना आए। हनुमान जी का तात्पर्य था कि प्रभु, जब मैंने पता लगाया कि ऐसा कोमल स्थान कौन सा है जहाँ गिरने पर चोट न लगे, तो मुझे पता लगा कि ईश्वर का चरण ही केवल ऐसा है जहाँ गिरकर भी व्यक्ति ऊपर ही उठता है।
शत्रु नगर का वैद्य बुलाने का अभिप्राय है कि वैद्य दीर्घ दोषदर्शी होना चाहिए और लंका के लोग दोषदर्शी हैं, क्योंकि वह शत्रु नगर है। और दूसरी ओर इसके द्वारा हमें यह दिखाई देता है कि भगवान श्री राम का हृदय इतना विशाल है कि उन्हें शत्रु पर भी पूरा भरोसा है। उनके मन में शत्रुता की कोई भावना नहीं है। उन्हें तो वैद्य पर पूरा विश्वास है। सीतावली रामायण में वर्णन आता है कि विकल्प के रूप में कई प्रस्ताव हनुमान जी ने प्रभु के सामने रखे। जब भगवान राम की आँखों में हनुमान जी ने आँसू देखे तो उन्होंने कहा, प्रभु, आप आज्ञा दीजिए ना। प्रभु ने कहा, हनुमान, तुम क्या करोगे? बताओ तो। हनुमान जी ने कहा, जो हूँ प्रभु अनुशासन पावऊं, तौ चंद्रमही निचोरी चैल जौ आनी सुशासिर नावो। प्रभु, मैंने सुना है कि चंद्रमा में अमृत है और यदि आपकी आज्ञा हो जाए तो मैं अभी छलांग लगा कर जाऊँगा और चंद्रमा को निचोड़कर उसका अमृत लक्ष्मण जी के मुख में डाल दूँगा, जिससे वे चैतन्य हो जाएँगे। भगवान राम ने उस दुख के समय में भी यह प्रस्ताव स्वीकार नहीं किया तथा याद दिलाते हुए कहा, हनुमान, एक दिन जब मैंने तुमसे पूछा था कि चंद्रमा में कालापन क्यों है तो तुमने कह दिया था कि शशि तुम्हार प्रिय दास, यह चंद्रमा आपका प्रिय सेवक है। तो हनुमान एक सेवक को बचाने के लिए दूसरे सेवक को निचोड़ डालना क्या ठीक होगा? इसीलिए यह प्रस्ताव तो तुम्हारा उपयुक्त प्रतीत नहीं हो रहा है। हनुमान जी ने कहा कि महाराज, हनुमान जी ने कहा कि महाराज, सूर्योदय होने पर ही न लक्ष्मण जी की मृत्यु होगी। प्रभु, संसार में तो सूर्य पर राहु का ग्रहण कभी-कभी लगता है, परंतु मैं राहु को लाकर सूर्य को सदा के लिए बंद कर दूँगा, जिससे कि लक्ष्मण जी की मृत्यु ही नहीं होगी। भगवान ने कहा कि हनुमान, हम लोग तो प्रकाश फैलाने आए हैं, अंधेरा फैलाने थोड़े ही आए हैं, इसीलिए यह भी ठीक नहीं है, क्योंकि सूर्य के प्रकाश को रोकना हमारे वंश की परंपरा के भी प्रतिकूल है। हनुमान जी ने कहा, महाराज, तो फिर आज्ञा हो तो यह जो मृत्यु है मैं उसी को मार डालूं, जिससे लक्ष्मण जी क्या संसार में कोई भी नहीं मरेगा। पटकऊं नीच मीच मूसक ज्यों, सबनी को पाप बहाऊं। परंतु प्रभु ने कहा कि मृत्यु का निर्माण तो इसीलिए किया गया है कि जिससे लोग यह सोचकर थोड़ा सावधान रहें कि हमें मरना भी है। किंतु यह जानते हुए भी लोग जब इतना पाप कर रहे हैं, तब तुमने यदि कहीं मृत्यु को ही मार दिया, तब तो लोग निश्चिंत होकर पाप करेंगे।
इसीलिए यह ठीक नहीं है। और तब अंत में भगवान ने कहा कि मित्र नगर का वैद्य नहीं, अपितु हमें तो लंका शत्रु नगर का वैद्य चाहिए और शत्रु नगर के वैद्य को लाने का गौरवपूर्ण भार सौंपा गया श्री हनुमान जी पर। किंतु हनुमान जी जब लंका में जा, जाने लगे तो उन्होंने अपना रूप अत्यंत छोटा सा बना लिया। धरि लघु रूप गयो हनुमंता, आने भवन समेत तुरंता। यह बड़े पते की बात है। इसका अर्थ यह हुआ कि वैद्य के पास जाएँ तो छोटा बनकर जाएँ, क्योंकि रोगी अगर यह समझ ले कि वैद्य से योग्य तो मैं ही हूँ, तब तो अनर्थ हो जाएगा। कभी कभी डॉक्टर और वैद्य तब बड़े संकट में पड़ते हैं जब रोगी बहुत बुद्धिमान मिल जाता है। अपने को बुद्धिमान मानने वाले कई रोगी तर्क वितर्क द्वारा वैद्य अथवा डॉक्टर को इतना संत्रस्त कर देते हैं कि वह भी परेशान होकर सोचता है कि इनको हम दवा बताएँ कि इनकी दवा हम करें। किंतु हनुमान जी तो वैद्य के पास अत्यंत लघु, निरभिमानी बनकर जाते हैं। श्री रामचरितमानस के अनेक प्रसंगों में हनुमान जी कभी अत्यंत छोटे हो जाते हैं, कभी अत्यंत बड़े हो जाते हैं, कभी भारी तो कभी अत्यंत हल्के हो जाते हैं। हनुमान जी के ये जो बदलते हुए रूप आपको दिखाई देते हैं, यदि आप विचार करके देखिए तो वे केवल जादूगरी का तमाशा नहीं है। ऐसा नहीं है कि तुलसीदास जी यह लिखना चाहते हों कि हनुमान जी कोई जादूगर थे और वे लोगों के सामने जादूगरी दिखाया करते थे। इस कार्य के द्वारा तो वस्तुतः तुलसीदास जी यह बताना चाहते हैं कि जीवन में किस समय व्यक्ति को छोटा बनना चाहिए और किस समय बड़ा बनना चाहिए, किस समय भारी और कौन सी परिस्थिति में हल्का बन जाना चाहिए। इसीलिए हमारा कर्तव्य है कि हम उचित अवसर पर उचित भूमिका स्वीकार करें। इस संदर्भ में मानस के कुछ प्रसंगों पर मैं आपका ध्यान आकृष्ट करना चाहूँगा। किसी से यदि यह प्रश्न किया जाए कि व्यक्ति को चुप रहना चाहिए कि बोलना चाहिए, कई लोग यदि मौन की महिमा गाते हुए कहते हैं कि मौन सबसे महान है, इसीलिए व्यक्ति को मौन ही रहना ठीक है। तो कुछ लोग भाषण कला की प्रशंसा करते हैं कि बोलना व्यक्ति के जीवन की बहुत बड़ी सफलता है। वक्ता और मौन में एक अच्छा है और दूसरा बुरा, यह समझना भूल है, क्योंकि यदि केवल मौन ही श्रेष्ठ होता तो भगवान जी भी न देते, जिससे सब लोग पूरी तरह से मौन रहते, कोई झंझट ही नहीं थी। किंतु ईश्वर ने जिह्वा इसीलिए तो नहीं दी है कि व्यक्ति उसका उपयोग ही न करे। परंतु यह बात अवश्य है कि उस वाणी का उपयोग उचित अवसर पर किया जाए, क्योंकि उचित अवसर पर ही मौन रहना और बोलना दोनों ही शोभा है।
श्री हनुमान जी के चरित्र का अनोखापन यह है कि न तो उनके समान कोई वक्ता है और न ही मौन रहने वाला। परंतु हनुमान जी चुप कब रहते हैं, बोलते कब हैं? आप यह देखिए, जैसे कोई व्यक्ति नदी अथवा तालाब में डूबता हुआ घबराहट के मारे बचाने के लिए पुकार रहा हो और उस पुकार को सुनकर उसे बचाने के लिए जाते समय कोई व्यक्ति अगर यह समझ ले कि हम तो बिल्कुल मौन रहकर इसे बचाने जाएँगे तो वह व्यक्ति बुद्धिमान नहीं है, बल्कि सबसे पहले उसका कर्तव्य है कि वह शब्द के द्वारा उसे आश्वासन दे कि घबराओ मत, मैं आ रहा हूँ। उस समय ऐसा कहना अभिमान नहीं, बल्कि सामने वाले व्यक्ति को प्रोत्साहन देना है, उसे भय से उबारना है। किंतु उस समय जो यह समझकर चुप्पी साध लेगा कि अगर हम बोलेंगे तो दिखावा करते हुए समझे जाएँगे, उसकी यह समझ सही नहीं है। वस्तुतः यह दिखावा नहीं है, क्योंकि इस दिखावे का परिणाम होगा कि उस व्यक्ति की घबराहट थोड़ी कम हो जाएगी। इसीलिए हनुमान जी जिस समय लक्ष्मण जी के लिए दवा लेकर आए, तब तुलसीदास जी से किसी ने पूछा कि महाराज, अभी तो रुलाई चल रही थी, अब इस रुलाई के बीच में हनुमान जी का आना कैसा लगा? तुलसीदास जी ने कहा, अरे भाई, उस समय तो ऐसा लगा कि आई गयो हनुमान जिमी करुणा महावीर रस। जैसे करुण रस के बीच में वीर रस आ गया हो। इसका अभिप्राय है कि करुण रस में जिस समय सब लोग आँसू बहा रहे हों, उसी समय यदि कहीं करुणा वाला व्यक्ति आ जाए तो उस वह करुणा बढ़ाएगा ही, करुणा का दुख नहीं मिटाएगा। परंतु उस समय यदि कहीं वीर रस आ जाए तो वह हमारे करुणा के दुख को दूर करेगा। श्री हनुमान जी के चरित्र में बोलने के पीछे यही भावना विद्यमान है। आगे चलकर वर्णन आता है कि समुद्र के किनारे जिस समय प्रत्येक बंदर अपने अपने बल का बखान कर रहा है, उस समय हनुमान जी चुप हैं। निज निज बल सब काहू भाषा, पार जाई कर संशय राखा। यहाँ पर चुप रहने का अर्थ है कि जहाँ चारों ओर आत्मविज्ञापन हो रहा हो, अपने विषय में कुछ कहा जा रहा हो, उस समय सच्चा संतत्व यही है कि व्यक्ति अपने विषय में मौन रहे। लेकिन इस प्रसंग में भी जब श्री हनुमान जी बोले, तब ऐसा बोले जिसकी तुलना नहीं हो सकती। वर्णन आता है कि हनुमान जी को चुप देखकर जाम्बवान जी को आश्चर्य हुआ तथा उन्होंने तुरंत हनुमान जी से कहा कह रीछपति सुनु हनुमाना, अरे का चुप, आप चुप कैसे हैं? क्योंकि आप तो बहुत बड़े वक्ता हैं और साथ साथ शब्द कितना सुंदर कहा, का चुप साधि रहो बलवाना। अरे भाई, बलवान लोग तो बहुत गरजते हैं, परंतु तुम कैसे चुप्पी मार बैठे हो? किंतु फिर भी जब हनुमान जी के मुँह से शब्द नहीं निकला, तब उन्होंने कहा, पवन तनय बल पवन समाना, बुद्धि विवेक विज्ञान निधाना।
अरे, तुम तो पवन के बेटे हो तथा पवन के समान ही तुम में बल और बुद्धि है। फिर भी हनुमान जी ने अपना मौन नहीं तोड़ा और मौन न तोड़ने के पीछे हनुमान जी का एक उद्देश्य भी था, क्योंकि रामचरितमानस में वर्णन आता है कि रावण ने पवन देवता को भी बंदी बना लिया। वरुण कुबेर सुरेश समीरा, रन सनमुख धरि काहू न धीरा। अगर हनुमान जी पवन का बल लेकर जाएँ, तब तो जैसे बाप बंदी है, वैसे बेटे को भी बंदी बना लिया जाएगा। इसीलिए हनुमान जी उस नाते को स्वीकार नहीं करते। लेकिन अचानक जाम्बवान जी ने ऐसा वाक्य कहा जिससे हनुमान जी का मौन खुल गया और वे उस समय जितने छोटे थे उतने ही अधिक विशाल हो गए। जाम्बवान जी ने कहा, राम काज लगी तव अवतारा। हनुमान जी महाराज, तुम्हारा जन्म तो श्री राम का कार्य पूरा करने के लिए ही हुआ है। और ज्यों ही यह शब्द हनुमान जी के कानों में गया, त्यों ही हनुमान जी सुनत ही भयउ पर्वताकारा। श्री हनुमान जी पर्वताकार बन गए। यहाँ पर हनुमान जी पहले तो छोटे थे, किंतु बाद में बड़े बन गए। इसका अर्थ है कि जब हमें संसार के भोगों को भोगना हो तो छोटा होना ही ठीक है, लेकिन अगर भगवान की सेवा करनी हो तो बड़ा बनना ठीक है, जिससे कि अधिक से अधिक सेवा हो सके। शरीर दुखदाई तब है जब वह भोगों की ओर ले जाए। जो शरीर हमें भगवान की सेवा की ओर ले जाए, उससे बढ़कर सार्थकता शरीर की ओर क्या होगी। हनुमान जी ने सोचा कि मेरा जन्म यदि भगवान के कार्य के लिए ही हुआ है तो मैं फिर इतना नन्हा क्यों रहूँ? इसीलिए वे पर्वताकार हो गए। इतना ही नहीं, अभी तो श्री हनुमान जी इतने चुप थे, परंतु अब तो उन्होंने सिमनाद करी बार ही बारा। श्री हनुमान जी ने गर्जना प्रारंभ कर दिया, बल्कि उस समय उनकी गर्जना पढ़कर ऐसा भ्रम होता है जैसे हनुमान जी आत्मविज्ञापन कर रहे हैं, क्योंकि हनुमान जी का एक चित्र वह है जिसमें वे आँखों में आँसू भरे हुए विनम्र भाव से प्रभु के चरणों में बैठे हुए हैं, जिसको देखकर बड़ा धोखा हो जाता है। वर्णन आता है कि रावण के गुप्तचर शुक और सारण जब लक्ष्मण जी का पत्र लेकर लंका में आए, तब रावण ने उनसे पूछ दिया कि यह बताओ कि उस तपस्वी की सेना में सबसे बलवान कौन है। तो गुप्तचर ने कहा कि सबसे बलवान कौन है यह तो पता नहीं चला, पर सबसे कमज़ोर कौन है यह पता चला। और तब उन्होंने सबसे कमज़ोर का परिचय देते हुए कह दिया, जहिपुर दहेउ हतेउ सुत तोरा, सकल कपिन मह तेहु बल थोड़ा। जिसने तुम्हारे बेटे को मार डाला और नगर को जला दिया, वह तो सबसे कमज़ोर बंदर है। और यह वाक्य सुनकर सारे राक्षस आतंक के मारे अधमरे हो गए कि जब सबसे कमज़ोर ने आकर यह कार्य किया तो जब बलवान आएँगे तब क्या होगा।
यद्यपि शुक सारण का यह समाचार सही नहीं था, क्योंकि हनुमान जी तो सबसे बलवान हैं, पर बेचारे शुक सारण का क्या दोष? उन्होंने तो जैसा देखा वैसा कहा, क्योंकि जब दोनों राक्षस प्रभु की सेना का भेद लेने लगे, तब उन्होंने देखा कि सारे बंदर गरज रहे हैं। परंतु एकमात्र हनुमान जी ही ऐसे थे जो आँखों में आँसू भरे प्रभु के चरणों में बैठे हुए थे। इसीलिए उनके मन में यह सहज तर्क आ गया कि भाई वीर लोग गरज रहे हैं और कमज़ोर आँसू बहा रहे हैं। आँखों से अश्रु प्रवाह करते रहना यह हनुमान जी का सहज स्वभाव है। इसीलिए हनुमान जी जब प्रभु के चरणों में बैठते हैं, जब भी प्रभु की कथा में जाते हैं, तब उनकी आँखों में आँसू रहते हैं। श्रोता रूप में उनकी वंदना करते हुए कहा गया है, यत्र तत्र रघुनाथ कीर्तनम, तत्र तत्र कृतमस्तकांजलिम बाष्पवारी परिपूर्णलोचनम मारुतिम नमत राक्षसांतकम। हनुमान जी का एक रूप वह भी है जो आत्मविज्ञापन से बिल्कुल दूर है, लेकिन सामने वाले व्यक्ति के मन में यदि निराशा आ गई है तो उस निराशा को दूर करने के लिए हनुमान जी अपने विषय में कुछ भी कहने में संकोच नहीं करते। यद्यपि हनुमान जी का वह बोलना आत्मविज्ञापन के लिए नहीं होता। समुद्र के किनारे श्री हनुमान जी के वाक्य को पढ़कर ऐसा लगता है कि जैसे वे अपनी ही प्रशंसा कर रहे हैं। सिंहनाद करी बारही बारा, लील ही नायऊ जलधि खारा। अगर कोई हनुमान जी से पूछ दे कि पहले आप चुप कैसे थे और आप अब कैसे गरज रहे हैं तो हनुमान जी यही उत्तर देंगे कि पहले तो मुझे यह पता था कि मैं संसार के लिए आया हूँ, इसीलिए मैं चुप था, परंतु अब तो मुझे पता चल गया है कि मेरा जन्म राम कार्य करने के लिए ही हुआ है, इसीलिए अब तो राम के बल से गरज रहा हूँ, क्योंकि अगर अपने बल से गरजता होता तो पहले भी गरज लेता, परंतु बल तो केवल प्रभु का है, इसीलिए उन्हीं के बल से गरज रहा हूँ। और गर्जना करते हुए हनुमान जी कहते हैं कि इस समुद्र को मैं अभी एक छलांग में पार करके चला जाऊँगा, रावण का वध कर दूँगा और उसके पश्चात त्रिकूटाचल पर्वत को भी उखाड़ कर ले आऊँगा। सहित सहाय रावण ही मारी, आनौ यहाँ त्रिकूट उपारी। वास्तविकता तो यह थी कि यह शब्द हनुमान जी ने केवल बंदरों की निराशा दूर करने के लिए कहा था, और जब बंदरों की निराशा यह सोचकर दूर हो गई कि चलो हम लोगों में कोई ऐसा व्यक्ति भी है जो इतने काम कर सकता है, तब हनुमान जी तुरंत यह कहने के बाद जाम्बवान जी से कहने लगे कि महाराज, यद्यपि मैं यह सब कुछ कर सकता हूँ, परंतु आपसे मैं प्रार्थना करता हूँ कि आप मुझे यह बताइए कि मुझे क्या करना है। जामवंत मैं पूछहूँ तो ही, उचित सिखावनु दीजहु मोही। उसके पश्चात जब हनुमान जी समुद्र लांघते हैं तो वे इतने भारी हो गए कि उसका परिणाम यह हुआ कि जिस पर्वत से हनुमान जी ने छलांग लगाई, वह पाताल में धंस गया। जही गिरी चरण देई हनुमंता, चले उसगा पाताल तुरंता। और जब लंका जलाने लगे तो उस समय भी हनुमान जी बहुत बड़े हो गए। वर्णन आता है कि हनुमान जी पहले तो बंधे हुए थे, पर जब उनकी पूंछ में आग लगी तो हनुमान जी ने तुरंत छलांग लगाई और लंका के घरों की दीवारों पर चले गए। पावक जरत देखी हनुमंता, भयउ परम लघु रूप तुरंता। निबुकी चढ़ऊ कपि कनक अटारी, भई सभीत निसाचर नारी। जब तुलसीदास जी ने लिखा कि हनुमान जी दीवारों पर छलांग लगाकर चढ़ गए, तब उनसे किसी ने पूछ दिया कि महाराज, आपने तो लिखा था कि जब हनुमान जी ने छलांग लगाई तो पर्वत नीचे धंस गया, किंतु ये दीवारें कितनी मज़बूत थी जो उनके पैर रखने से भी नहीं धसी। तो तुलसीदास जी ने कहा कि भाई, आज तो हनुमान जी बिल्कुल बदले हुए हैं, क्योंकि देह विशाल, देह तो उनकी उतनी ही विशाल थी जितनी कि समुद्र के किनारे थी, पर इतना होते हुए भी देह विशाल परम हरुवाई अत्यंत हल्के हैं। अशोक वाटिका में हनुमान जी के छोटे बड़े दोनों रूपों का वर्णन आता है। प्रारंभ में श्री किशोरी जी के सामने हनुमान जी अत्यंत छोटे से थे, किंतु जब हनुमान जी ने कहा, माँ चिंता मत करिए, क्योंकि हम बंदरों के साथ प्रभु आवेंगे, तब आपको छुड़ा कर ले चलेंगे। माँ ने नन्हे से हनुमान जी को देखा और बरबस उनके मुख से निकला, है सुत कपि सब तुम ही समाना। पुत्र, सारे बंदर तुम्हारे ही समान हैं कि कुछ बड़े भी हैं, और यदि केवल तुम्हारे ही समान छोटे हैं तब तुम लोगों का उत्साह तो बड़ा प्रशंसनीय है, पर तुम लोग कष्ट मत करना, क्योंकि जातु धान अति बट बलवाना, राक्षस लोग तो बहुत अधिक बलवान हैं। इसीलिए मोरे हृदय परम संदेहा, मेरे अंतःकरण में अत्यंत संदेह है। और तब श्री हनुमान जी ने अपना विशाल रूप प्रकट किया। सुनि कपि प्रगट कीन्हि निज देहा, कनक भूदराकार शरीरा, समर भयंकर अति बलवीरा। सीता मन भरोस तब भयु। श्री किशोरी जी ने कहा, हनुमान, पहले तो तुम अत्यंत छोटे थे और अब इतने विशाल हो गए, लेकिन यह तो बताओ तुम्हारा असली रूप कौन सा है? श्री हनुमान जी ने कहा, माँ, मैं तो छोटा ही हूँ, पर प्रभु का प्रताप कितना बड़ा है, क्योंकि आपको जो विशालता दिखाई दे रही है यह मेरी नहीं, बल्कि यह तो प्रभु के प्रताप की विशालता है। सुनु माता साखा मृग नहीं बल बुद्धि विशाल, प्रभु प्रताप ते गरुड़ ही खाई परम लघु ब्याल।
इस तरह मानस में अनेक ऐसे प्रसंग हैं जिनमें यह बताया गया है कि श्री हनुमान जी उचित अवसर पर उचित रूप धारण कर लेते हैं। और आज जब हनुमान जी वैद्य को लेने के लिए जाते समय अपने को छोटा बना लेते हैं, तब इसका बहिरंग दृष्टि से तात्पर्य यह है कि यदि हनुमान जी खुल कर जाएँ तो राक्षस उन्हें अवश्य ही रोकने की चेष्टा करेंगे। परंतु अंतरंग दृष्टि से इसका अभिप्राय यह है कि जब तक व्यक्ति अपने को लघु नहीं बना लेगा, तब तक वैद्य के प्रति उसके मन में आदर उत्पन्न नहीं होगा तथा वैद्य के विवेक को अपने से श्रेष्ठ नहीं मानेगा। इसीलिए हनुमान जी लघु बनकर गए तथा वैद्यराज को सारे भवन सहित उठाकर चले आए। किंतु हनुमान जी वैद्यराज को बिना जगाए ही क्यों ले आए, इसकी चर्चा हम अगले प्रवचन में करेंगे। नारायण नारायण।